नमस्कार मित्रों, यह सच्ची घटना पर आधारित कहानी है, बस इसके पात्र बदल दिए गए हैं। अगर आपके पास कोई सच्ची घटना पर आधारित कहानी है तो आप हमें भेज सकते हैं। अगर आपकी कहानी पे लोग ज़्यादा लाइक करते हैं तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दिए जाएंगे। आइए कहानी पर चलते हैं। मैं और मेरे मित्र एक बार उनके गांव गए हुए थे। गांव दूर दराज इलाकों में था और पगडंडियों से होकर गुजरना पड़ता था, खेतों के बीच से। नदी तालाब थे छोटे छोटे। मैं और मेरे मित्र चलते हुए जा रहे थे। मेरे मित्र से मैं बात करना चाह रहा था कुछ, परंतु मेरे मित्र चुपचाप चले जा रहे थे। मैंने उनसे पूछा कि आप इतना चुपचाप क्यों जा रहे थे? कहे, मेरे मित्र ने बस इतना कहा कि अभी दो तीन खेत की जो पगडंडी है वहाँ चुपचाप चलना है, उसके बाद हम बातें कर सकते हैं। मैंने बहुत जिद किया कि बताओ आखिर क्या बात है कि दो तीन पगडंडी हमें चुपचाप जानी है और उसके बाद हमें बात कर सकते हैं। मित्र ने कहा मैं बाद में बताऊंगा। मैंने जिद पकड़ ली, नहीं अभी बताओ, बताना तो तुम्हें अभी पड़ेगा। मेरे मित्र ने कहा कि बहुत पुरानी बात है कि इस जो बेड़ का पेड़ है उस पर एक रामू काका करके थे, उन्होंने फांसी लगा ली थी और उनकी मृत्यु हो गई थी। तब से लोग डरते हैं। बोला यह कोई बड़ी कारण तो नहीं हुई, यह कोई बड़ी बात नहीं है। तो कोई खास बड़ी बात यह नहीं है, बड़ी बात दूसरी है। मैंने कहा तो वह बताओ मुझे कौन सी बड़ी बात है। तो कहते हैं कि मेरे गांव में एक आदमी रात के समय यहाँ से गुजर रहा था। रात का समय था, वो यहाँ से गुजर रहा था और उसे पेशाब करने की इच्छा जागी। तो वो पेशाब करने के लिए यहाँ रुक गया थोड़े से वक्त के लिए और रुक कर पेशाब करने लगा। इतने में उसे किसी बच्चे की रोने की आवाज़ सुनाई दी। उसे आभास हुआ कि इतने रात में कौन यहाँ बच्चा छोड़ गया होगा। वो अलग इधर उधर पलट कर देखने लगा, यहाँ बच्चा कौन छोड़ गया है। तो देखा कि उसी पेड़ के नीचे एक पालने में बच्चा बंधा हुआ था झूले में और झूल रहा था, रो रहा था। उसे एहसास हुआ कि ऐसा कौन कर सकता है यहाँ बच्चा बांध गया हो। वह देखने के उद्देश्य से वहाँ गया। जब देखा तो बच्चा उसमें <clears throat> रो रहा था उसके अंदर। उसने बच्चे को उठा लिया, सोचा सकता है इसके साथ कोई मंत्र या कोई तांत्रिक क्रिया करने वाला है, इसलिए यह बच्चा उठा कर ले आया। और बच्चा उठाकर वह वहाँ से भागने लगा भागने लगा। भागते भागते जब थोड़ा दूर भाग कर गया तो उसे लगा कि वह बच्चा बहुत वजनदार हो गया है, बहुत वजन बढ़ गया उस बच्चे का। जब उसने उस बच्चे की तरफ देखा तो बच्चे का पेड़ बस जमीन को छूने से एक हाथ ऊपर था और बच्चा का पेड़ बहुत लंबा हो चुका था। उसने बच्चे को वहीं पटक दिया और भागने लगा। जब वह तीन खेतों की सीमा पार कर चुका था तो बच्चा आवाज़ लगाकर उसे कहता है कि आज तो मैं तुझे छोड़ रहा हूँ क्योंकि तू मेरे सीमा के बाहर चला गया है और मेरा पैर में ज़मीन में मेरा पैर नहीं सटा। अगर मेरा ज़मीन में पैर सट जाता तो मैं तुझे आज ही मार देता, लेकिन तू बच गया। वह आदमी दौड़ता दौड़ता गांव में आया और दो तीन दिन तक बीमार रहा। लोगों को उसने सारी घटना कह सुनाई। तब से लोग यहाँ आने से डरते हैं। यही कारण है कि मैं तुझसे कह रहा हूँ कि यहाँ से चुपचाप चल, तीन खेत जाने के बाद हम बात कर सकते हैं। मैंने पीछे पलट कर देखना सही नहीं समझा और सीधा पगडंडी को पार करते हुए चला गया। मित्रों, यह एहसास आपको कैसा लगा कमेंट अवश्य करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं इसी प्रकार की कहानी सुनाता हूं। अगर आपको और आपके पास, आपके मित्र के पास या किसी के पास कोई कहानी हो और सच्ची घटना पर आधारित, कोई सी भी कहानी लेकिन सच्ची घटना पर आधारित हो, तो आप हमें भेज सकते हैं। हमारी चैनल आपकी कहानी लोगों को सुनाएगी। अगर आपकी कहानी लोगों को पसंद आती है तो मेरा चैनल आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर देगा। तब तक के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।